हेलो दोस्तों, be wise and wealthy channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज इस बेहतरीन कंपनी के Q1 FY22 के नंबर आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, कंपनी कौन सी है स्क्रीन पे आपने इमेजेस देख के आइडिया लगा ही लिया होगा। तो जी हाँ दोस्तों, कंपनी का नाम है एस। बहुत ही शानदार कंपनी है दोस्तों। इसको मैं आपको बहुत ही निचले स्तरों से फोर्सफुली रिकमेंड कर रहा हूँ कि इस कंपनी में आप ज़रूर इन्वेस्ट कीजिए। कंपनी ज़बरदस्त फंडामेंटल्स वाली है और बिजनेस मॉडल आप देखेंगे तो कंपनी का बहुत ही शानदार है। कंपनी देखिए क्या करती है, कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स कंपनी बनाती है। देखिए टावर क्रेन, जो ये टावर क्रेन है दोस्तों, इसमें अराउंड 60% का मार्केट शेयर है एस का। और बात करें ट्रक क्रेन की तो इसमें भी अच्छा खासा मार्केट शेयर है। पिक एंड कैरी क्रेन में भी बहुत ज़बरदस्त मार्केट शेयर है। अगर आप कहीं बाहर निकलेंगे दोस्तों, कहीं आप जहाँ कंस्ट्रक्शन हो रहा होगा वहाँ देखिएगा, जो हैवी इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शंस होते हैं या फिर ब्रिजेस हाईवेज वगैरह बनते हैं, तो आपको कहीं ना कहीं एस के जो ये इक्विपमेंट्स हैं देखने को मिल जाएंगे। और जिस प्रकार से दोस्तों फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर पे, कंस्ट्रक्शन पे, रियलिटी पे, आप कहीं ना कहीं दोस्तों ये एक ज़बरदस्त प्रॉक्सी प्ले, आप इसको as a proxy play consider कर सकते हैं एस को, और फंडामेंटली भी बहुत मजबूत है। इसके बारे में दोस्तों आज हम पूरा डिस्कस करेंगे, कैसे रहे हैं नंबर्स Q1 के, यहाँ पर हम पूरा इसको एनालाइज करने वाले हैं और आगे हमारी क्या रणनीति होनी चाहिए, इसमें बाय करना चाहिए हमको अभी भी या नहीं, क्या हो सकते हैं फ्यूचर प्रोस्पेक्ट, सारी चीज़ें बताऊं दोस्तों। वीडियो के साथ बने रहिएगा, काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको। अच्छा लगता है video please like share and channel को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए नंबर्स पे चलते हैं दोस्तों। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर ये नंबर्स हैं, आज ही हाँ ये नंबर्स आए हैं। तो आप देखिए यहाँ पर अगर रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की बात करें तो आप 100 करोड़ का जो रेवेन्यू है, ये रुपीज़ इन लैक्स है दोस्तों, मैं आपको करोड़ में बता रहा हूँ। तो आप देखिए 100 करोड़ का रेवेन्यू बढ़ के दोस्तों हो चुका है 321 करोड़। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो रेवेन्यू है उसमें मतलब 3 टाइम्स रेवेन्यू हो चुका है। पिछले साल जून के क्वार्टर में जो 100 करोड़ था बढ़ के हो चुका है 321 करोड़। हालांकि पिछला जून का क्वार्टर तो जो था उसमें दोस्तों वॉश आउट हो चुका था कंप्लीटली बिकॉज ऑफ लॉकडाउन, ठीक है। तो लेकिन अब की बार आप देखिए तो ग्रोथ भी ज़बरदस्त उसी प्रकार से हमको आते हुए देखने को मिल रही है। टॉप लाइन शानदार यहाँ पर 3 गुना हमको जंप देखने को मिली है टॉप लाइन में। वहीं अब नेट प्रॉफिट की बात करें तो देखिए नेट प्रॉफिट जो पिछले साल नेगेटिव में आपको देखने को मिल रहा था वो अब की बार देखिए दोस्तों 19 करोड़ तक जा पहुंचा है। तो यहाँ पर आप देखिए क्या ज़बरदस्त शानदार ग्रोथ देखने को मिली है। हालांकि वहीं आप देखेंगे तो सीक्वेंशियली आप देखिए नंबर थोड़े से हमको कमज़ोर देखने को मिल रहे हैं। देखिए 464 करोड़ का रेवेन्यू घटकर रह चुका है 323 करोड़। अगर हम नेट प्रॉफिट में बॉटम लाइन में देखें तो थ्री एट्टी, थर्टी एट करोड़ का प्रॉफिट जो है घट के आधा रह चुका है। बिकॉज यहाँ पर आपने देखा जो अप्रैल और जो मार्च में अप्रैल में जो लॉकडाउन हुए थे अब की बार भी, उसकी वजह से भी थोड़ा यहाँ पर हमको प्रेशर देखने को मिल रहा है सीक्वेंशियल बेसिस पर। लेकिन जब बात करें दोस्तों एनुअली बेसिस पे, मतलब पिछले साल के क्वार्टर के मुकाबले, तो देखिए ज़बरदस्त यहाँ पर ग्रोथ दिखाई। और अब दोस्तों यहाँ पर अगर लॉकडाउन नहीं होता है तो ये कंपनी आपको अगले क्वार्टर्स में भी यहाँ से मल्टीफोल्ड ग्रो होती हुई देखने को मिलेगी, ठीक है। ईपीएस की बात करें, देखिए ईपीएस में भी शानदार ग्रोथ देखने को मिली है। सीक्वेंशियली आप देखिए नंबर्स यहाँ पर कमज़ोर रहे हैं।
अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ तो स्टॉक प्राइस में इसका क्या इंपैक्ट पड़ सकता है वो बताऊँगा। उससे पहले अगर आप देखें तो सेगमेंट वाइज रेवेन्यू देखिए, क्रेन्स में अच्छा खासा यहाँ पर हमको ग्रोथ देखने को मिली है, कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स में ग्रोथ है, पिछले साल के मुकाबले बात कर रहा हूँ मैं। तो देखिए यहाँ पर एग्री इक्विपमेंट्स में ग्रोथ है, ठीक है। ये सारे सेगमेंट्स इन्होंने अच्छे, अच्छे परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं। अब यहाँ पर अगर स्टॉक प्राइस पे बात करें तो क्या हो सकता है, उससे पहले अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँ तो देखिए मार्केट कैप अभी भी दोस्तों 3000 करोड़ का है और ये जो सेक्टर है ये दोस्तों बहुत ज़बरदस्त ग्रो कर सकता है आगे आने वाले कई सालों तक, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि जिस प्रकार आप देखिए एक पिकअप यहाँ से करती हुई नज़र आ रही है चीज़ें, जिस प्रकार से ट्रेंड चेंज हो रहा है इस सेक्टर में पूरे, तो वहाँ पर एक Action construction इक्विपमेंट एक ज़बरदस्त आपको प्रॉक्सी प्ले यहाँ पर होता हुआ देखने को मिलेगा। ज़बरदस्त कंपनी है। देखिए आरओसी है 21 का, ठीक है, आर ओ ई 16.5 ज़बरदस्त है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 10% के आसपास है। हालांकि इस बार के प्रॉफिट मार्जिन भी इसके हमको थोड़े से कम होते हुए देखने को मिले हैं। आप देखिए 11 से घट के 9 रह चुका है, तो इसका दोस्तों असर स्टॉक प्राइस पे आ सकता है। हो सकता है आप अगर स्टॉक प्राइस करेक्ट हो तो आपको दोस्तों मैं कहना चाहूँगा यहाँ पर अपॉर्चुनिटी बन के आती है आपके सामने, क्योंकि जो कंपनी है दोस्तों फंडामेंटली बहुत मजबूत है। अगर मैं आपको यहाँ पर ईयर ऑन ईयर दिखाऊँ, देखिए 427 करोड़ से बढ़ता बढ़ता ट्रेलिंग 12 मंथ्स में देखिए 1400 करोड़ तक का रेवेन्यू जा पहुंचा है, नेट प्रॉफिट 24 करोड़ से 103 करोड़ जा पहुंचा है, देखिए जबरदस्त। और operating profit margin year on year आप देखेंगे तो लगातार बढ़ रहे हैं, तो फंडामेंटली कंपनी बहुत अच्छी है। अगर मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाना चाहूँ तो देखिए 70.5 ज़बरदस्त स्टेक यहाँ पर प्रमोटर्स ने होल्ड कर रखे हैं। एफ I S देखिए लगातार आप देखेंगे तो पिछले 4 क्वार्टर से अपने स्टेक बढ़ाई जा रही है। वहीं आप डी I S देखिए पिछले 4 क्वार्टर से लगातार यहाँ पर बढ़ाए जा रहे हैं, तो मतलब जो माल रिटेल के हाथ-, हाथों से निकाला था वो यहाँ पर किसने दबोचा है, और जो प्रमोटर से हाथ से निकला था वो दबोचा है एफ I S और डी I S ने। तो कंपनी के ऊपर भरोसा है दोस्तों F I S D I S का भी, तो ये पॉजिटिव चीज़ है। चार्ट पे बात करें तो दोस्तों इस स्टॉक को मैं आपको, जी हाँ दोस्तों, मैं स्टॉक को आपको यहाँ पर 140 के स्तरों से रिकमेंड कर रहा हूँ। आज आप देख लीजिए ढाई सौ, एक सौ, दो सौ साठ तक पहुँच चुकी है। तो मैंने यहाँ पर आपको उस टाइम बोला था इस कंपनी में ज़रूर इन्वेस्ट कीजिए, और आज आप देख सकते हैं तो अभी भी दोस्तों मौका नहीं गया है। देखिए कंपनी लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखते हो तो अभी भी यहाँ पर मौका नहीं गया है। अगले आने वाले 5 सालों में भी ये Action construction इक्विपमेंट आपको ज़बरदस्त परफॉर्म करती हुई नजर आएगी, क्योंकि यहाँ पर मोबाइल टावर्स में बात करें या फिर क्रेन्स में बात करें, इसका कोई कॉम्पिटिशन है नहीं अगल बगल में। एग्रीकल्चर में ज़रूर एस्कॉर्ट्स है, लेकिन एग्रीकल्चर में यहाँ पर इसको हम देख नहीं रहे। हम तो क्रेन्स और कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स में बात करें तो एस यहाँ पर एक ज़बरदस्त प्लेयर है। अगर आप कहीं बाहर जाते हैं तो नोटिस ज़रूर करना दोस्तों, अगर आपके उधर कोई प्रोजेक्ट चल रहा हो बड़ा, कोई कंस्ट्रक्शन रिलेटेड एक्टिविटीज़ हो रही हैं, तो वहाँ पर आप नोटिस करना जो क्रेन्स है वो किसकी हैं, ठीक है। जेसीबी आपने ज़रूर देखी होगी, लेकिन Action construction equipments भी वहाँ पर अच्छे नंबर्स में देखने को मिलती है।
तो यहाँ पर आप देखिए इस कंसोलिडेशन जोन का एक ब्रेकआउट था, उसके बाद आप देखिए कंसोलिडेट कर रहा है। तो अगर मार्केट दोस्तों इसको कल पॉजिटिव लेता है इस नंबर्स को तो आपको एक फिर से एक ज़बरदस्त रैली देखने को मिलेगी। लेकिन अगर मार्जिन में जैसे हमको इंपैक्ट देखने को मिला तो हो सकता है करेक्शन आए। तो करेक्शन आता है तो अगर ये स्टॉक दोस्तों वापस से आपको करीब देखिए जितना भी नीचे आए दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा यहाँ पर बाई कीजिए। 230 तक आता है तो बाई कीजिए, 200 तक आ गया गलती से तो ये मौका मत छोड़िएगा। 200 के लेवल पे एक ज़बरदस्त यहाँ पर हमको एक रिस्क रिवॉर्ड रेशो मिलेगा। अपने 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास भी आता है, 220 के आसपास भी, तब भी आप बाय कर सकते हैं। इस कंपनी का लॉन्ग टर्म का नजरिया देखिए, काफ़ी अच्छी कंपनी है। और इसके बारे में दोस्तों हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि कंपनी की बात करें तो ये जो ये जो सारे प्रोडक्ट्स हैं दोस्तों, इसके क्रेन्स और ये कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स, मटेरियल हैंडलिंग हर इंडस्ट्री में काम आते हैं। हर इंडस्ट्रीज़ में आपको इसका पर्पज़ यूज़ देखने को मिलता है। टावर क्रेन में 60% का मार्केट शेयर लेके बैठी है कंपनी। तो ये सारी चीज़ें इसको एक ज़बरदस्त बिजनेस मॉडल बनाती है। और जिस प्रकार से गवर्नमेंट का फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर पे, कंस्ट्रक्शन पे, ये कंपनी एक ज़बरदस्त प्रॉक्सी प्ले है। जैसे कि मैं आपको बोलता हूँ, प्रॉक्सी प्लेज में आप ज़रूर यहाँ पर ध्यान दीजिए, क्योंकि प्रॉक्सी प्ले जो प्रॉक्सीज है कंपनी है, जो प्रॉक्सी कंपनीज हैं, जैसे कि अगर मैं आपको बोलता हूँ कि इंफ्रास्ट्रक्चर में आपको इन्वेस्ट करना है तो के एन आर कंस्ट्रक्शन में, पी एन सी इंफ्राटेक में, दिलीप बिल्डकॉन, अशोक बिल्डकॉन, इनमें कर सकते हैं। लेकिन जो इनमें नहीं करना चाहता बिकॉज ये एसेट हैवी मॉडल हैं, बिजनेस मॉडल हैं, थोड़ा सा इनके ऊपर आप कह सकते हैं कि बोरिंग्स रहती है, तो जिनको यहाँ पर कंफर्टेबल नहीं लगता इन्वेस्ट करना, वो एफ एम ई जी कंपनी जैसे कि पॉलीकैब, हैवल्स, एस जैसी कंपनीज, इनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये एशियन पेंट जैसी कंपनीज, इनमें इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि यहाँ पर ये कंपनी दोस्तों एक ज़बरदस्त जो है हमको भविष्य का जो है प्ले आउट होती हुई देखने को मिल सकती है। तो आई होप ये वीडियो दोस्तों आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा है वीडियो, इन्फॉर्मेटिव लगा है, तो प्लीज़ एक लाइक करके दोस्तों एफर्ट को जरूर अप्रिशिएट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.